Welcome back to my YouTube channel technical tips. आज हम सीखने वाला है कि Set Square के मदद से हम कैसे parallel line ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। एक लाइन हमें दिया गया है और उसके parallel line कैसे ड्रॉ किया जाता है ये आज हम देखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक लाइन देखो इधर, ये हमारा Set Square है। इसके लिए हमने क्या किया, एक लाइन है इधर ए बी, उसको ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है कि ए बी लाइन का पैरेलल आज हम ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो वो कैसे होता है तो चलो देखते हैं। तो देखो ए बी लाइन का पैरेलल ड्रॉ करने के लिए पहले हमें Set Square का जो साइड्स है ना, इस साइड्स के बारे में जान लेना जरूरी है, ठीक है। ये जो Set Square है हमारा, इसे हम 45 डिग्री Set Square कहते हैं क्योंकि इसका ए वाला एंगल 45 डिग्री है हमारा। ये हम पिछले video में बताया था, जो ये video नहीं देखा है ये हम कार्ड में डाल देंगे, जाकर Set Square के नाम हम डिटेल्स में बताया था, उधर जाकर देख लेना एक बार, ठीक है। तो देखो इधर क्या करना है कि 45 डिग्री Set Square वाला जो है इसका लार्जेस्ट साइड कौन सा है, लार्जेस्ट साइड क्या है, ये वाला साइड हमारा, ये वाला एज जो है ये लार्जेस्ट साइड है, है ना। तो इसे हम नॉन वर्किंग एज कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, non working edge. As similar क्या होगा कि ए वाला जो Set Square है हमारा, इसे हम 60-30 Set Square कहते हैं। ये 60-30 Set Square का ए वाला एज जो सबसे बड़ा एज है, इसे हम नॉन वर्किंग एज कहते हैं। नॉन वर्किंग एज का मतलब क्या हुआ कि ए वाला एज कभी भी हम क्या करेंगे, वो लाइन के साथ नहीं प्लेस करेंगे, ठीक है। जो लाइन है हमारा इधर ए बी लाइन जो है, इस लाइन के साथ ए वाला नॉन वर्किंग एज कभी भी प्लेस नहीं करना है, ठीक है। तो ए वाला एज को छोड़कर हम किसी दूसरे एज को इस लाइन के साथ एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। देखो इसका पैरेलल ड्रॉ करना है तो हम क्या कर रहे हैं, ये नॉन वर्किंग एज को छोड़कर, ये नॉन वर्किंग एज हम छोड़ देते हैं और उसे छोड़कर बाकी किसी भी साइड, किसी भी Set Square का, ठीक है, ये वाला Set Square हो या तो फिर ये वाला Set Square हो, किसी भी एक Set Square का नॉन वर्किंग एज को छोड़कर हम किसी दूसरे साइड, देखो ये वाला साइड से हमारा वर्किंग एज है, ये नॉन वर्किंग एज है, तो किसी भी एक वर्किंग एज साइड का हम क्या करते हैं, वो लाइन के साथ एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। ऐसे देखो ऐसे हम एडजस्ट कर लिया है। अभी क्या करना है कि दूसरा जो Set Square है हमारा, ये वाला Set Square, इसका नॉन वर्किंग एज को इसके साथ, इसका नॉन वर्किंग एज जो है ना, इसके साथ हम प्लेस कर देंगे ऐसे, ठीक है। देखो ऐसे प्लेस कर दिया, दोनों का नॉन वर्किंग एज एक साथ जोड़ दिया। और उसके बाद क्या करना है कि दूसरा वाला जो Set Square जो बाद में हम सेट किया, इसे हम ऐसे फिक्स्ड कर देंगे, ठीक है।
ऐसे प्रेशर देकर उसे हम फिक्स्ड कर देंगे। और फिर ये पहला वाला जो Set Square है, पहला वाला Set Square को हम इसके साथ ऐसे मूव करेंगे। ये बिल्कुल टच होकर रहना है, ये दूसरे वाला Set Square के साथ ये टच होकर रहना है, ठीक है। ऐसे इधर उधर ऐसे ना हो जाए, ऐसे ना हो जाए, ठीक है। ऐसे गैप नहीं रहना चाहिए, ये बिल्कुल ऐसे टच रहना चाहिए, ठीक है। और फिर टच करके देखो, जहां पर भी हमें ए बी, ए बी लाइन का पैरेलल ड्रॉ करना है उधर हम ड्रॉ कर सकते हैं। ऐसे देखो, ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लिया, देखो ये वाला लाइन दूसरे लाइन ए बी लाइन का बिल्कुल पैरेलल है। फिर एक ऊपर ड्रॉ कर देते हैं, देखो ऐसे ये दूसरा Set Square हमारा बिल्कुल फिक्स्ड है। देखो ध्यान से देखो, ये दूसरा वाला Set Square हमारा मूव नहीं हो रहा है और पहला वाला Set Square जो है वो मूव हो रहा है, लेकिन कंडीशन क्या है कि ये दोनों नॉन वर्किंग एज बिल्कुल एक साथ जुड़े रहना चाहिए, ठीक है। ये अलग नहीं होना चाहिए, अलग होने से हमारा ड्राइंग खराब हो जाएगा, वो parallel line ड्रॉ नहीं होगा, ठीक है। देखो हम और एक ड्रॉ कर लेते हैं, देखो बिल्कुल पैरेलल है सब। हम ऊपर ड्रॉ कर लेते हैं, ए बी लाइन के ऊपर ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो नीचे किया, अभी ऊपर हम ड्रॉ कर लेते हैं। देखो कहीं पर भी ड्रॉ कर सकते हो parallel line, उसके पास ही होना चाहिए ऐसा कोई मतलब नहीं है। ये देखो जितना दूर, कितना दूर आ गया है हम ए बी लाइन से, इधर भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे तो वो ए बी के साथ पैरेलल ही रहेगा, ठीक है। parallel line का मतलब समझते हो ना कि दो लाइन के बीच का जो दूरियां है ना वो सेम रहेगा, ठीक है। देखो एक लाइन का हम नामकरण कर देते, इसका नामकरण कर देते सी डी। तो parallel line का मतलब क्या हुआ कि ये लाइन स्पेस इधर जितना है, इधर जितना है, इधर भी उतना ही रहेगा, और इसे हम आगे बढ़ाएंगे तो वो भी उतना ही रहेगा। देखो हर एक जगह जो हमारा स्पेसिंग है वो बिल्कुल इक्वल है, ठीक है। ऐसे हम parallel line ड्रॉ कर सकते हैं Set Square के मदद से, ठीक है। I hope सभी को समझ में आ गया है। video अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलना, और हमारा चैनल TECHNICALTIPS को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इसी चैनल में क्या है कि हम आईटीआई की सिलेबस के अनुसार हर एक video हम डालते रहेंगे, पूरा आईटीआई का सिलेबस कवर हो जाएंगे। अभी जो चैप्टर ये चल रहा है ना, ये आप लोगों का engineering drawing का पार्ट है, ठीक है। इसके आगे हम trade theory, trade practical, workshop calculation and science, ये सभी सब्जेक्ट का video अपलोड करते रहूँगा, ठीक है। तो आईटीआई वाले कैंडिडेट जो है वो हमारा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you.